हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Samsung F23 के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके how to increase internet speed के बारे में। ओके, कुछ एपीएन आप लोगों को बताएंगे हम, जिससे आप लोग अपने फ़ोन में internet स्पीड को इंक्रीज़ कर सकते हैं। ठीक है, सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करें, सेटिंग्स ओपन करेंगे, कनेक्शंस पे क्लिक करें, मोबाइल नेटवर्क्स पे क्लिक करें और आप लोग का जो नेटवर्क ऑपरेटर रहता है ना, आप लोग इसको ऑटोमेटिकली कर देना है। ठीक है, इसके बाद एक्सेस पॉइंट नेम्स पे क्लिक करें। अभी हमारे फ़ोन में एक डिफ़ॉल्ट एपीएन शो करेगा आप लोगों के फ़ोन में। ठीक है, जो भी सिम कार्ड यूज़ करे ये ट्रिक सभी में काम करेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप लोग ऐड पे क्लिक करें और एक हमें नया एपीएन बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो नया एपीएन पे हमने ऐड पे क्लिक करेंगे, कुछ चेंजेस करना पड़ेगा। जैसे कि पहला आता है नाम। नाम में आप लोग जो भी सिम कार्ड आप लोग यूज़ कर रहे होगे उसका नाम आप लोग यहाँ पे डाल लीजिएगा। उसके बाद आता है एपीएन। एपीएन में आप लोग ये कोड को इंस्टॉल करिएगा, जो कि कोड रहता है ये मैं आप लोगों को फिर से डाल के बता देता हूँ, ज़्यादा बेटर रहेगा। Four point four point four point eight point eight point nine, उसके बाद स्पेस देंगे हम, फाइव लिखेंगे, फिर कैपिटल में जी, ये डाल देना है आप लोगों को। उसके बाद proxy, port, user name, password, इनको आप लोगों को not set ही रहने देना है। सर्वर पे क्लिक करें। सर्वर आप लोग क्या करें, यहाँ पे W W W dot Google dot com आप लोग यहाँ पे इसको कर लीजिए। जो भी सर्च इंजन यूज़ कर रहे होगे, जैसे याहू यूज़ करें या बिंग यूज़ करें, जो भी यूज़ कर रहे होगे आप लोग इसको सेट कर लीजिएगा, यहाँ पे यूआरएल डाल दीजिएगा। उसके बाद M M S C, M M S proxy, M M S port, M C C, M N C, authenticus type, A P N type, इनको आप लोगों को डिफ़ॉल्ट ही रहने देना है। उसके बाद ए पी एन प्रोटोकॉल पे क्लिक करें और इसे हमें I P V four slash I P V six कर देना है। उसके बाद roaming protocol I P V four slash I P V six कर देना है। ठीक है ना, बी आर एल पे क्लिक करें, ये अनसर्टिफाइड रहेगा। ठीक है, तो आप लोग इसको क्या करें, एल टी कर देना है और थ्री डॉट पे क्लिक करके हमें सिंपली इसको सेव कर लेना है। उसके बाद हमें ये ए पी एन यहाँ पे लगा देना है जो हमने बनाया है। ठीक है, अब आप लोग के फ़ोन में थोड़ी देर के लिए नेटवर्क जाएगा, उसके बाद जैसे नेटवर्क मिलेगा आप लोग खुद ब खुद नोटिस करेंगे काफ़ी हद तक हमारे फ़ोन की internet स्पीड यहाँ पे इंक्रीज़ हो जाएगी। ठीक है ना, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.